Guys welcome back to our channel. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक टेक्स्ट टू voice रीडर के बारे में, जिसका नाम है natualreader. जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, इसको आप प्ले स्टोर से ईजिली डाउनलोड कर सकते हो और अगर आपके पास में कोई भी टेक्स्ट है तो ये उसको ईजिली रीड कर देगा, चाहे वो इमेज फॉर्मेट में हो या या फिर आप किसी वेबसाइट पे सर्च कर रहे हो तो ये उसको भी आपको सिर्फ लिंक पेस्ट करनी है और ये उसको भी रीड कर देगा आपके लिए। तो आपको कभी-कभी मूड नहीं है रीडिंग करने का तो ये आपका वो काम कर सकता है। तो चलिए देखते हैं किस तरह से इसको यूज़ करना है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो, मैंने इसको ओपन कर लिया है और यहाँ पर आपको प्लस पे क्लिक करना है। तो डॉक्यूमेंट अगर पीडीएफ वगैरह आपको करना है, करवा रीड करवाना है तो आप इस पर क्लिक करोगे, और अगर टेक्स्ट रीड करवाना है तो आप इस पर क्लिक करोगे सेकंड ऑप्शन पे, तो टेक्स्ट आप अपना पेस्ट कर देना। अगर कैमरे से रीड करवाना है तो कैमरा स्कैन वाले ऑप्शन पे आप टेक्स्ट क्लिक करोगे और पॉइंट करोगे कैमरे को, तो ये जो है रीड कर देगा। फोटो लाइब्रेरी से क्या करना है, अगर आपको कोई भी इमेज है उसको रीड करवाना है तो यहाँ से फोटो लाइब्रेरी को चूज़ करोगे और अपनी इमेज जो है चूज़ कर दोगे तो ये अपने आप से उस पर जो भी लिखा होगा उसको रीड कर देगा। उसके बाद में वेब पेज पे अगर आप क्लिक करोगे तो जो भी आप अपनी वेबसाइट है उसका लिंक यहाँ पे क्लिक क्लिक पेस्ट कर दीजिएगा और उसके बाद में जो भी वेबसाइट पे लिखा होगा वो ये आपको रीड करके दे देगा। तो काफ़ी अच्छा और इंटरेस्टिंग ऐप है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, मैंने ये कुछ चेक किया था तो एमएल और ए डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम के बारे में मैं पढ़ रहा था। तो ये देखो यहाँ पे मैंने एक लिंक पेस्ट की थी और इसको मैंने पेस्ट करने के बाद में इस तरह से ये कुछ आउटपुट देता है।
5. Abstraction. Data structures abstract the complexity of data organization. View of data management.
तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये जो भी वर्ड टू वर्ड बोलता है उसको हाईलाइट भी कर देता है, तो ईजिली आपको ट्रेस भी कर सकते हो कि कहाँ पर हमारी रीडिंग चल रही है। बस इसका डिसएडवांटेज ये है कि अगर आप इसको non premier non premium users हैं तो आ, ये करीब करीब फाइव मिनट्स ही आपको देता है और फ्री में आपको फाइव मिनट्स मिलते हैं। अगर आप अपग्रेड भी कर सकते हो। Thank you for watching this video.